Hello aspirants, welcome to SLV classes. कैसे हैं आप सभी? I just hope so everyone is fine. आप सभी जानते हैं आपका BPSC का जो पेपर है वो अब थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को है। तो हम लोग एक क्विक रिवीजन जो है वो करने वाले हैं अपने SCIENCE के टॉपिक्स का, ठीक है। अब ये जो रिवीजन है ये दो तरीके से होने वाला है। First of all it would be through PYQs, जो भी आपके PYQs रहेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। देखो PYQs से आपको ये एक आइडिया लगता है हमेशा कि भाई किस तरीके से क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, और दूसरी चीज़ है कि PYQs के मदद से हम लोग यहाँ रिवीजन करेंगे ताकि ये जो PYQs से रिलेटेड क्वेश्चंस दोबारा रिपीट होते हैं, जैसे कुछ पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं, विटामिन्स हो गए, ठीक है, न्यूट्रिएंट से रिलेटेड क्वेश्चंस जो होते हैं मल्टीपल टाइम्स रिपीट होते हैं ये, ठीक है, तो वो सब आपके फटाफट फटाफट यहाँ पे रिपीट होते हुए चले जाएंगे, उससे आपका रिविजन होगा। ओके, तो थोड़ा सा हम लोग फास्ट तरीके से बट इलेबोरेटेड तरीके से अपने PYQs को सॉल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने आ जाता है, ये सेकंड सिक्सटी सेकेंड BPSC का क्वेश्चन है कि इनमें से कौन से जो जोड़ा है वो सही सुमेलित नहीं है। ओके, यहाँ पे आपको कुछ एक क्वेश्चंस, मतलब कुछ एक वो दे रखे हैं, खाद्य पदार्थ दे रखे हैं, एडिबल आइटम्स दे रखे हैं। ओके, अब इसमें से किसके अंदर जो है जो मैचिंग है वो प्रॉपर नहीं है। ओके, देखो जैसे विटामिन बी इन ऑरेंजेस, क्या ऑरेंजेस के अंदर विटामिन बी पाया जाता है? यस, डेफिनेटली पाया जाता है। देखो हम कहेंगे मैम हमने तो विटामिन सी सुना था, देखिए विटामिन सी डेफिनेटली ऑरेंजेस के अंदर रिच होता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, लेकिन विटामिन सी के साथ साथ आपके ये जो ऑरेंजेस होते हैं इसके अंदर विटामिन बी भी पाया जाता है। बी आपको याद होगा, विटामिन बी फटाफट से रिवाइज कर लीजिए। विटामिन बी की फैमिली में आठ मेंबर्स होते हैं, बी कॉम्प्लेक्स बोला जाता है, और इसके अंदर एट मेंबर्स होते हैं। एट मेंबर्स कौन कौन से हैं या एट विटामिन्स कौन से हैं? B one, B two, B three, B four नहीं होता, B five, B six, B seven, B eight नहीं होता, बी नाइन, बी ट्वेल्व, ठीक है। तो ये आठ हो गए। यहाँ पे हमने कैसे याद किया था? टिया रिया ने पिंटू पर बोतल फेंकना कबूला, बोतल फेंकना कबूला। तो अब यहाँ देखो विटामिन बी वन क्या था? थियामिन। बी टू है राइबोफ्लेविन, बी थ्री है नियासिन, बी फाइव है पेंटाथेनोइक एसिड, पेंटाथेनोइक एसिड, ठीक है। बी सिक्स हो जाता है पिरिडॉक्सिन, बी सेवन हो जाता है बायोटिन, बी नाइन हो जाता है फॉलिक एसिड, और बी ट्वेल्व हो जाता है आपका कोबालामिन।
ठीक, अब यहाँ विटामिन बी वन की कमी से रोग कौन सा हो रहा है? बेरी बेरी हो जाता है। ओके, राइबोफ्लेविन की कमी से कैलोसिस नामक डिजीज होगा, मुंह के आसपास की त्वचा फटने लगती है। नियासिन से आपको डी थ्री या डी फोर रोग होता है और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आ जाता है पेलाग्रा, जो कि एक चर्म रोग है, त्वचा से रिलेटेड डिजीज है। यहाँ लिख देती हूँ, बी थ्री की कमी से पेलाग्रा होता है। ठीक है, इसके साथ साथ भूलने की बीमारी हो जाती है। और आ, तीसरा क्या है, ये आपका चर्म रोग है पेलाग्रा, है ना, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। पेलाग्रा जो है इसमें स्किन के ऊपर काले रंग के चकते बनने लग शुरू हो जाते हैं, चर्म रोग है, त्वचा से संबंधित रोग है जिसको आप डर्मेटाइटिस कहते हो, डर्माटाइटिस। इसी वजह से ये डी से हो गया डर्माटाइटिस। भूलने की बीमारी डिमेंशिया हो जाता है, डिमेंशिया। ठीक है, फिर उसके बाद तीसरा हो जाता है आपका डायरिया हो जाता है। ठीक है, तो ये डी थ्री हो जाते हैं और कई बार डायरिया इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि लोगों की मृत्यु तक हो जाती है, इसलिए उसको डी फोर भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है आपका पेंटेथोनोइक एसिड बी फाइव है, इसकी कमी से क्या होने वाला है? बर्निंग फुट सिंड्रोम। ठीक है, बी सिक्स जो हो जाता है पेरिडॉक्सिन हो जाता है, इसकी वजह से आपको एक प्रकार का एनीमिया हो जाता है। ठीक है, माइक्रोसाइटिक अनीमिया होता है, बट that's okay अगर आप एनीमिया भी याद रखते हो। ठीक, नेक्स्ट आ जाता है बायोटिन। बायोटिन की वजह से सबसे बड़ी समस्या आती है हेयर फॉल की, यानी कि बालों से संबंधित समस्या आपको हो जाएगी। बी नाइन जो होता है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है आप लोगों के लिए। क्यों भाई? क्योंकि ये जो बी नाइन रहेगा ना, इसकी कमी से क्या हो जाएगा, मुंह के छाले होने लगते हैं, माउथ अल्सर्स होने लगते हैं। ठीक है, और माउथ अल्सर्स के साथ साथ इसके द्वारा भी एक प्रकार का एनीमिया होता है। साइनोकोबालामिन जो होता है इसके द्वारा क्या होगा, इसके द्वारा परनीशियस एनीमिया नामक रोग होता है, परनीशियस एनीमिया। तो अगर आप देखो मैंने एनीमिया किस किस से रिलेट करा, मैंने बी सिक्स, बी नाइन और बी बारह, इन तीनों में बताया कि भैया तीनों की कमी से क्या हो रहा है, एनीमिया हो रहा है। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा किस किस की कमी से एनीमिया हो जाता है। तो आपका बी सिक्स, बी बारह और बी नाइन, इन तीनों की कमी से क्या हो रहा है, एनीमिया होता है। अच्छा, बी बारह जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसका जो एनीमिया है ना इसमें आरबीसी मैच्योर नहीं होते, आरबीसी मैच्योरेशन फेल। ठीक है, आरबी आरबीसी मैच्योर नहीं हो पाते। और बी बारह के अंदर एक आ, मेटल पाया जाता है जिसको आप कोबाल्ट कहते हो। ठीक है, इसके अंदर कोबाल्ट पाया जाता है, ये भी आपके पेपर में काफी बार क्वेश्चन आता है। विटामिन बी जो होते हैं ये वाटर सोल्यूबल होते हैं और इसके अलावा विटामिन सी ये आपके वाटर सोल्यूबल होते हैं और विटामिन बी बारह जो है ये प्लांट बेस्ड आइटम्स के अंदर जनरली नहीं मिलता है। ठीक है, तो विटामिन बी जो है वो ऑरेंजेस में मिल रहा है, बिल्कुल सही है ये। नेक्स्ट है विटामिन सी भी वाटर सोल्यूबल होता है, ध्यान रखिएगा। विटामिन डी हो जाता है कॉड लीवर ऑयल में मिलता है डेफिनेटली। विटामिन डी जो है ना इसको आप सनशाइन विटामिन भी कहते हो।
सनशाइन विटामिन, ठीक है। सनशाइन विटामिन क्यों कहते हो? क्योंकि सूरज की धूप जब इंसान की त्वचा के ऊपर पड़ती है तो इंसान की जो बॉडी है वो क्या करेगी, वो विटामिन डी को क्रिएट करना स्टार्ट करती है, ठीक है। तो धूप की वजह से हमारी शरीर जो है वो विटामिन डी बना रहा है, इसलिए सनशाइन विटामिन इसका नाम हो जाता है। कॉड लीवर की जो कॉड जो मछली होती है उसके लीवर का जो तेल होता है उसमें विटामिन डी हैविली पाया जाता है। ओके, नेक्स्ट आ जाता है विटामिन ई। विटामिन ई जो होता है वो आपका वीट जर्म ऑयल में मिलता है। विटामिन ई की अगर आप बात करते हो, इसको हम ब्यूटी विटामिन कहते हैं, ब्यूटी विटामिन। और ये जो ब्यूटी विटामिन है आपकी त्वचा के लिए बड़ा अच्छा है। अच्छा, ये विटामिन सी का जो साइंटिफिक नेम हो जाता है वो क्या हो जाता है, आप क्या कह दोगे कि मैम विटामिन सी जो है उसका साइंटिफिक नेम हो जाएगा हमारे लिए एस्कॉर्बिक एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। क्या हो जाएगा, एस्कॉर्बिक एसिड इसका हो जाता है विटामिन सी का। विटामिन बी के मैंने सब बता दिए। विटामिन डी को हम कैल्सीफेरॉल कहते हैं, ठीक है। विटामिन ई आपका जो हो जाएगा इसको हम टोकोफेरॉल कहते हैं, जिसको आप ब्यूटी विटामिन भी कहोगे, और इसकी वजह से क्या होगा आपका त्वचा से संबंधित रोग हो जाते हैं। फिर विटामिन डी जो हो जा सॉरी विटामिन के जो हो जाता है इसको हम कहते हैं आपका फाइलोक्विनोन, और ये आपका ब्लड क्लॉटिंग के लिए इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट फॉर ब्लड क्लॉटिंग, रक्त के थक्के जमाने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये अल्फा अल्फा नामक ग्रास के अंदर पाया जाता है, तो ये बात भी सही है, मतलब ये चारों के चारों ऑप्शन सही है। तो यहाँ पे none of the above answer आना चाहिए, तो इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा, ई हो जाता है। तो option number E becomes the correct answer, ठीक है। बच्चे अक्सर ये सोच लेते हैं कि विटामिन बी जो है वो नहीं मिलेगा ऑरेंजेस में, क्योंकि ऑरेंजेस तो these are rich in vitamin C, लेकिन ध्यान रखिएगा ऑरेंजेस के अंदर विटामिन बी भी, विटामिन बी के भी कुछ एक पार्ट्स पाए जाते हैं, जैसे बी वन उसके अंदर मिलता है, ठीक है, बी थ्री उसके अंदर मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू आ जाता है आपका, ये पॉलीमर चैप्टर से रिलेटेड हो जाता है। टेफ्लॉन की बात की गई है कि टेफ्लॉन जो है वो इसका मोनोमर क्या है। तो पहली चीज़ तो टेफ्लॉन जो है अपने अपने घर के अंदर जो बर्तन रहते हैं, काले वाले बर्तन है ना, जिसमें क्या है वो नॉन स्टिक कुकवेयर जो बनता है, ठीक है, वो टेफ्लॉन का ही बना होता है। टेफ्लॉन का जो कंप्लीट नेम है that is पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन, ठीक है। अब अगर आपने पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन देखा तो वो कैसा दिखाई देगा आपको, यहाँ पे फ्लोरीन फ्लोरीन और इसके आपके ऐसी एन नंबर ऑफ जो ये है यूनिट्स है ये रिपीट हो जाती है। तो पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन जो हो जाएगा that becomes ये आपका। अब अगर आप टेफ्लॉन को देखोगे ना तो इसमें क्या रहेगा कि ये ये आपका पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन है। अब यहाँ देखो टेट्राफ्लोरोइथीन क्या होगा, यहाँ पे ये देखिए, ये आपका जो इथीन होता है ना, इथीन में अगर आप इथीन में हाइड्रोजन की जगह चारों क्या लगा दो, फ्लोरीन लगा दो, तो यहाँ क्या इथीन था बेसिकली, ये C H two double bond C H two, ठीक है। ये क्या है आपका, ये आपका इथीन होता है। अब इस इथीन में से H की जगह आप सारी जगह क्या लगा दो, फ्लोरीन लगा दो, तो यहाँ पे चार फ्लोरीन है और साथ में इथीन है, तो इसलिए टेट्राफ्लोरोइथीन हो गया। अब इसके अगर लंबी चेन बनाओ तो पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन हो जाएगा, और पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन को ही टेफ्लॉन कहते हैं। अच्छा, विनाइल क्लोराइड जो है ना, ये क्या है, ये आपका पीवीसी के लिए, जब आप पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी के पाइप से इस्तेमाल करते हो ना, उसमें यहाँ पे इस्तेमाल होता है। क्लोरोप्रीन जो होगा ये आपका रबड़ के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो मतलब बेसिकली ये सारे के सारे ही क्या हैं, सारे के सारे ही मोनोमर्स हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा टेफ्लॉन आपका बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मल्टीपल टाइम्स रिपीट होता है, आगे भी रिपीट होगा, ठीक है। तो टेफ्लॉन क्या है, टेफ्लॉन पॉलीटेट्राफ्लोरोइथीन है, जिसका मोनोमर यानी कि एक लाख क्या है, एक लाख हो जाता है इसका टेट्राफ्लोरोइथीन, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन नंबर थ्री, इनमें से कौन से जो कैरेक्टर्स, कौन सी जो चीज़ है वो हेरिडिटरी कैरेक्टर्स को कंट्रोल करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। मतलब कोई भी आपका जो हमारे पास वस्तु है, ठीक है, आ, कोई भी एक जो जीव है, उस जीव के अंदर इसमें से कौन सी चीज़ होगी जो उसके कैरेक्टर्स को कंट्रोल कर रही होगी, जो बता रही होगी कि हाँ भैया यही जीव के अंदर यही इन्फॉर्मेशन जाएगी। जैसे आप हो, आपके अंदर आपके मम्मी पापा के फीचर्स कैसे कैरी ऑन हो रहे हैं, डीएन एंजाइम के थ्रू, हार्मोन के थ्रू नहीं, आरएनए के थ्रू नहीं, एक्चुअल में यहाँ पे डीएनए है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है, जो आपके हर एक सेल के न्यूक्लियस के अंदर पाया जाता है। हर एक सेल का न्यूक्लियस जो लग जो होगा वो लगभग 2.2 मीटर्स लंबा डीएनए होल्ड करेगा, और इसी को हम इसी के अंदर पाए जाए, मतलब यही जो डीएनए है इसी के अंदर क्या है, हमारी जो सबसे छोटी हेरिडिटरी यूनिट है दैट इज जीन, जो आपकी फंक्शनल यूनिट है, आपके कैरेक्टरिस्टिक्स को आगे कैरी फॉरवर्ड कर रही है, वो हमें यहाँ देखने को मिलती है जीन। ओके, तो डीएनए है वो चीज़ जो बेसिकली आपका हेरिडिटरी कैरेक्टर्स को लिविंग सेल्स में आगे लेके जाती है। अच्छा, डीएनए का इंपॉर्टेंट चीज़, डीएनए का जो स्ट्रक्चर है वो क्या है, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर है या डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है। और इस डीएनए को अगर हम बोलेंगे इट इज अ पॉलीमर, ये भी पॉलीमर है, और पॉलीमर किसका है, पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स। ध्यान रखना पेपर में पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोसाइड्स भी लिखा हुआ मिलता है। तो अगर हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में चलेंगे तो एस होता है नाइनटीन्थ और टी होता है ट्वेंटियथ, है ना, तो ये लगातार है। अब यहाँ देखो एस अगर नाइनटीन्थ है और टी अगर ट्वेंटियथ है तो दोनों में से बड़ा कौन, टी, ठीक है। तो यहाँ पे जो पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स होता है, न्यूक्लियोटाइड्स में आखिर मिलेगा क्या, न्यूक्लियोटाइड बेसिकली आपका पेंटोज शुगर।
Nucleic nitrogenous bases bases ATCG, ठीक है। ये चार नाइट्रोजनस बेसिस होते हैं इसके अंदर, एडेनिन, थाइमिन, ग्वानिन और साइटोसिन। ओके, ये और इसके साथ साथ आपका फॉस्फेट ग्रुप, इन तीनों चीज़ों से मिलके आपका क्या बनता है, न्यूक्लियोटाइड। और इसी न्यूक्लियोटाइड की लंबी चेन क्या बन जाती है आपकी, डीएनए बन जाती है, जिसके अंदर ए जो होगा वो हमेशा double hydrogen bond, hydrogen bonds होंगे, ठीक है। तो डबल हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है टी के साथ और सी जो होगा वो ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है सी के साथ। मतलब ये दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है। जितने ए होंगे किसी भी आपके डीएनए के अंदर उतने ही टी आपको देखने को मिलने वाले हैं, और जितने सी होंगे उतने ही जी देखने को मिलने वाले हैं, मतलब एक दूसरे के पूरक हैं ये। और यहाँ पे ये जो डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर है हमको किसने दिया था, वॉटसन और क्रिक ने दिया था। नाम इंपॉर्टेंट है साइंटिस्ट का, ध्यान रखिएगा, वॉटसन एंड क्रिक ने दिया था ये, ठीक है। तो काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये, ध्यान रखिएगा एक एक चीज़। नेक्स्ट आ जाता है question number four, which of the following vitamin is also known as ergocalciferol. अब देखो यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा चीज़ों को लेके कि uh, एक सेकेंड, इस क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा वो है गड़बड़ है, यहाँ पे देखिए इसको सही कर देती हूँ। देखो अब यहाँ पे क्या है, एल जो हमने पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले कि कैल्सीफेरॉल क्या होता है, आपका विटामिन डी होता है। अब डी जो है ना वो दो तरीके का होता है, विटामिन डी टू और विटामिन डी थ्री। अब डी टू की अगर हम बात करते हैं तो डी टू जो होता है ना वो आपका क्या है, कैल्सीफेरॉल कौन से वाला है, एर्गो वाला है, ठीक है। तो एर्गो कैल्सीफेरॉल ये आपका विटामिन डी टू हो जाता है, और डी थ्री क्या है, कोले कैल्सीफेरॉल होता है, ठीक। यानी कि ये जो विटामिन डी है इसके भी हमें दो सब पार्ट्स हमें देखने को मिलते हैं, ओके। ये जो विटामिन डी थ्री है यही वो आपका विटामिन है जो हमारी स्किन खुद से बना लेती है, ओके। तो ये क्या होगा, विटामिन डी थ्री कब बनता है हमारे शरीर के अंदर, जब सनलाइट उसके ऊपर पड़ेगी, UV light basically UVB light जब उसके ऊपर पड़ती है, ठीक है, तो उसके ऊपर पड़ेगी, स्किन के ऊपर पड़ेगी, तब ये अपना प्रोडक्शन शुरू करता है कोलेकैल्सीफेरॉल का, ओके। और दूसरा ये जो आपका एल्गो कैल्सीफेरॉल हो जाता है ये आपका इनएक्टिवेटेड विटामिन डी होता है, ठीक है। विटामिन डी टू जो है ये इनएक्टिवेटेड रहता है, ओके। नेक्स्ट आ जाता है, अब अगली चीज़ क्या है आपका कि ये इसका आंसर हो जाएगा vitamin A, sorry option number A. Vitamin B two और बी थ्री की अगर आप बात करोगे तो बी टू आपका कौन सा हो जाता है, राइबोफ्लेविन, बी थ्री हो जाता है आपका नियासिन या नियासिनामाइड या निकोटिनिक एसिड, ठीक है। ये तीन इसके मतलब मल्टीपल नेम्स हैं जिसमें से अगर आप एक भी नियासिन वर्ड अगर आपको ध्यान हो गया ना तो आप आसानी से ध्यान रख पाओगे इस चीज़ को, ठीक है। अच्छा, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होने वाला है, रिकेट्स होता है।
ठीक है, रिकेट्स जो होता है वो आपको देखने को मिलेगा बच्चों के अंदर, हड्डियों का टेढ़ापन हमें देखने को मिलता है। और बड़ों के अंदर ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या होने लगती है, मतलब वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे जो हड्डियाँ हैं ना, हड्डियों के अंदर जो कैल्शियम है उसकी कमी होने लगेगी, जिसकी वजह से हड्डियाँ वीक होने लगती हैं। ओके, नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन नंबर फाइव। इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। अब आप देख रहे हो एक ही पेपर के अंदर आप देख रहे हो तीसरा क्वेश्चन है जो आपका बेसिकली किससे रिलेटेड है, विटामिन से रिलेटेड है। पहला आ जाता है रेटिनॉल। रेटिनॉल विटामिन ए का नाम हो जाता है, जिसकी वजह से ज़ेरोफ्थैल्मिया हो जाता है। ज़ेरोफ ज़ेरो शब्द जब भी, भी मिले इसका मतलब होता है ड्राई, ठीक है। ऑफ्थैल्मिया का मतलब है आईज, जब आपकी आंखों के अंदर सूखापन आने लगता है, ठीक है, आपको आंसू नहीं प्रॉपरली बनते हैं और आंखें शुष्क हो जाती हैं, तो उसको ड्राई आईज बोलते हैं, ठीक है। सूखे नेत्र का रोग होने लगता है, तो वो विटामिन ए की कमी से होता है। विटामिन ए रेटिना से रिलेटेड है, तो वो से उसी से वर्ड ध्यान रखिएगा, रेटिनॉल। ओके, और दूसरा हो जाता है, तो ये वाला बात तो सही है बिल्कुल। नेक्स्ट है टोकोफेरॉल। टोकोफेरॉल से क्या बेरी बेरी होता है? अरे नहीं, टोकोफेरॉल हमने अभी देखा था, टोकोफेरॉल नाम है आपका विटामिन ई का, ठीक है। और बेरी बेरी जो है ये विटामिन बी वन यानी कि थियामिन के कारण होता है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन नंबर बी इसमें सही होना चाहिए। अभी रुक जाइए, लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन एक और है, अभी मार्क नहीं करेंगे इसको। एक और ऑप्शन है more than one of the above भी गलत हो सकते हैं। नेक्स्ट आता है सियानोकोबालामिन। क्या इसकी वजह से एनीमिया होता है? हमने देखा था सियानोकोबालामिन जो है ये विटामिन बी बारह का नाम है, ठीक है, और इसकी वजह से परनीशियस एनीमिया होता है, तो ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। अभी तक हमारा बी गलत आया। एर्गो कैल्सीफेरॉल के कारण रिकेट्स होता है, ये बात बिल्कुल सही है। तो नन ऑफ the above तो आंसर नहीं हो सकता, more than one of the above भी आंसर नहीं है, तो इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। तो आप देख रहे हो कितना इंपॉर्टेंट है आपका ये वाला चैप्टर। नेक्स्ट आ जाता है अगेन ये जो क्वेश्चन है सेकंड सिक्सटी सेकेंड BPSC के अंदर ही पूछा गया है, और ये क्वेश्चन आपका फिर से किस चीज़ से रिलेटेड है, पॉलीमर्स से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर सेवन आ जाता है, Bakelite is formed by condensation of. अब देखिए बेकेलाइट क्या है, वो जो आपके घरों के अंदर स्विच बोर्ड्स जो लगे हुए हैं, वो जिस चीज़ का एक हार्ड मतलब एक आपका ऐसे सब्सटेंस से बने हुए हैं जो क्या है, जो अगर आपने उसको जिस शेप में एक बार ढाल दिया तो वो दोबारा से अपनी शेप को चेंज नहीं कर सकता है, ठीक है। वो उसका क्या है, वो जिस शेप में है वो उसी शेप में आपका रहने वाला है ईच एंड एवरी टाइम, ठीक। तो ये जो आपके ऐसे पॉलीमर्स होते हैं या ऐसे कोई भी पॉलीमर बहुलक जो होते हैं जो आपके हीट की वजह से अपने आप को चेंज नहीं कर पाते हैं, ठीक है, आ, उस हीट देने के बावजूद भी उनके अंदर कोई चेंजेस नहीं आते हैं, उसको हम लोग क्या कह देते हैं, उसको हम लोग कह देते हैं थर्मोसेटिंग पॉलीमर।
एक बार गर्मी देख के या एक बार उसको जैसा सेट कर दिया है वो हमेशा वैसे ही रहेगा। मान लीजिए वो कुछ टूट गया, ठीक है, आप उसको हीट दे के और जोड़ना चाहो तो जोड़ नहीं पाओगे। बेकेलाइट भी एक थर्मोसेटिंग पॉलीमर है, हिंदी में इसको बोलते हैं ताप सुदृढ़ बहुलक, ठीक है। तो ये जो ताप सुदृढ़ बहुलक है बेकेलाइट, वो किस चीज से बना है? यूरिया और फॉर्मल्डिहाइड से, फिनोल फॉर्मल्डिहाइड से, फिनोल एसिटल्डिहाइड से, या फिर मेलामिन और फॉर्मल्डिहाइड से। देखिए फिनोल का स्ट्रक्चर किस तरीके से होता है, ये आपका एक बेंजीन है, बेंजीन के रिंग के साथ अगर आपने OH ग्रुप लगा दिया तो ये फिनाइल बन जाता है, ठीक है। माइकल फैराडे ने फिनाइल की खोज करी थी, ठीक। दूसरा आ जाता है फॉर्मल्डिहाइड। फॉर्मल्डिहाइड जो है ये HCHO है, तो ये जो आपका HCHO और फिनोल जब आपस में जुड़ते हैं तो इससे आपका एक थर्मोसेटिंग पॉलीमर बनता है जिसको हम बेकेलाइट कहते हैं। ओके, तो बेकेलाइट क्या है? फिनोल फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर हो जाता है, जिसका इस्तेमाल आप लोग कहाँ कहाँ करते हो? स्विच बोर्ड्स में करते हो, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो इसका इस्तेमाल हो रहा है, आप जो अपने घरों में देख पाओगे, वो आपका स्विच बोर्ड के अंदर आपको इसका इस्तेमाल देखने को मिलने वाला है, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या है कि मैडम इसके अलावा और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ इसके बारे में ध्यान रखनी है, तो ये है कि ये थर्मोसेटिंग है। थर्मोसेटिंग का मतलब ही यही रहेगा कि हीट की वजह से ये चेंज अपने आप अपनी शेप को नहीं करते हैं, ठीक है। और ये यूजेज में ना ये बार बार पूछा जाता है कि कहाँ इस्तेमाल होता है ये, ठीक है जी। चलो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाता है, फिनोल फॉर्मल्डिहाइड। इसको ना बेकेलाइट को इवन ऐसे भी बोला जाता है फिनोल फॉर्मल्डिहाइड पॉलीमर, अल्डिहाइड पॉलीमर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, इनमें से कौन सा एक आपका एंटीबायोटिक ड्रग है। अब एंटीबायोटिक ड्रग का मतलब क्या है? जो बेसिकली क्या कर रहा है, जो बेसिकली किसी भी आ, उसको जीव को मारने का काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो आपके अलग-अलग जो ड्रग्स होते हैं उनके अपने-अपने एक्शंस होते हैं, ठीक है। अब जैसे अगर हम यहाँ पे बात करते हैं कुनेन की, ठीक है, तो कुनेन जो है आप लोगों ने अक्सर सुना होगा कि मलेरिया के ट्रीटमेंट के लिए हम कुनेन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ये जो कुनेन हो जाता है ना, आ, ये सिंकोना पेड़ की छाल से निकलता है, सिंकोना ट्री की बार्क से निकलता है। अच्छा, मलेरिया की अगर आप बात करोगे, आप लोग मुझे बताइए कि मलेरिया जो है वो कौन से आ, उसके कारण होता है, पैरासाइट के कारण होता है। तो आप लोग क्या कहोगे कि मैडम ये जो मलेरिया है ना ये होता है बेसिकली एक जीव के कारण, ओके। और उस जीव का नाम क्या है? उस जीव का मतलब इसका वेक्टर पेपर में काफ़ी बार पूछा जाता है कि आ, कौन सा आपका वो वेक्टर है जिसके कारण ये आ, मलेरिया नामक रोग होता है। तो आप उसका नाम क्या कहोगे कि मैडम ये तो एक मच्छर है, है ना। कौन सा मच्छर है जिसकी वजह से ये होता है? तो भैया ये आपका है प्लाज्मोडियम।
को लेके जाने वाला मच्छरिया, ठीक है, फीमेल मच्छर रहती है जिसका नाम है फीमेल एनाफिलस मॉस्किटो। यहीं पे लिख लो ऊपर ही, फीमेल एनाफिलस मॉस्किटो, ठीक है। और दूसरी चीज़ यहाँ ध्यान रखिएगा कि ये जो फीमेल एनाफिलस मॉस्किटो है ये कौन सा जो प्रोटोजोआ है वो अपने अंदर लेके जाती है, तो उसका नाम है प्लाज्मोडियम। मतलब प्लाज्मोडियम के कारण क्या होता है, हम लोगों को मलेरिया नामक रोग होता है। मलेरिया किस चीज़ को इफेक्ट करेगा? मलेरिया आप लोगों का आरबीसी, लीवर, ठीक है, इनको इफेक्ट करता है। मतलब देखो ना, आरबीसी से रिलेटेड क्या चीज़ होगी, लीवर होगा, ओके, स्प्लीन होगा, तो इन जगहों को ये इन्फेक्ट करने वाला है, ठीक जी। तो पहली चीज़ तो ये हो गई कि कुनेन जो है वो मलेरिया को ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो क्या हम इसको एंटीबायोटिक बोलेंगे? देखो एंटीबायोटिक का वर्ड समझो, एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक, एंटी मतलब विरोध कर रही है, बायो मतलब जीव का। अब कौन से जीव का? यहाँ पे बेसिकली जो आपके बैक्टीरिया होते हैं ना उसके खिलाफ ये काम करता है। एंटीबायोटिक बेसिकली आपका बैक्टीरियाज के खिलाफ काम करती है, लेकिन ये तो प्लाज्मोडियम जो कि एक पैरासाइट है, ठीक है, वो प्रोटोजोआ है सॉरी, उसके खिलाफ काम कर रही है। तो यहाँ पे ये जो कुनेन हो जाएगा ये क्या है, ये आपकी एंटी मलेरियल ड्रग कहलाती है, नॉट एंटीबायोटिक, ठीक है। तो कुनेन जो है वो एंटी मलेरियल ड्रग है, वो एंटीबायोटिक नहीं है, ठीक जी। अब दूसरा आ जाता है आपका क्लोरैमफेनिकॉल, ठीक है। क्लोरैमफेनिकॉल की यदि हम बात करते हैं तो ये क्या है, ये एक एंटीबायोटिक ड्रग है जिसको हम आ, क्या बोलते हैं, माइकोप्लाज्मा बैक्टीरिया के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं, ओके। और ये आपका ओरिजिन, मतलब अगर हम देखेंगे तो ये टाइफॉइड फीवर आदि के लिए इस्तेमाल की जाती है, ठीक है। तो ये आपका अच्छा एंटीबैक्टीरियल है ये, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे सल्फा ग्यूनियमाइड रह गया है। तो आ, सल्फा ग्यूनियमाइड जो होता है, ग्यूनिडीन जो होता है, ये आपका किस चीज़ के लिए है, ये आपका जानवरों के रोगों को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, ये आपका इन्फेक्शन से बचाने का काम करता है, किसको, आपके जानवरों को, protects animals from infection. Animals में भी कौन, वेट, वे, वेटरनरी दवा है ये, ठीक है। तो वेटरनरी जो एनिमल्स होते हैं, जो आपके ये गाय हुआ, आपके डॉग्स हुए, इनको क्या करेगा, इनको इन्फेक्शन से बचाता है।
ठीक है, क्लोरोफेनिकॉल तो हो गया है आपका आंसर, ये हो सकता है, ठीक है। अभी लास्ट आ जाता है आपका एस्पिरिन। एस्पिरिन अगर हम बात करेंगे ये आपका, अच्छा देखो एस्पिरिन से ना, एस्पिरिन किस चीज़ से बनाया जाता है ये आप लोगों को पता होना चाहिए। तो बेसिकली ये पेन रिलीवर है एस्पिरिन, ठीक है। अक्सर आप सर दर्द जब होता है आपको तब आप एस्पिरिन की दवाई लेते हो, ठीक है। इसके साथ साथ ये फीवर आदि को भी कुछ हद तक कम कर देता है, फीवर स्वेलिंग आदि को भी कुछ हद तक कम कर देता है। तो बेसिकली ये क्या है, ये एक पेन रिलीवर है, है ना, ये एक एनाल्जेसिक है, एनाल्जेसिक पेन रिलीवर या पेन किलर बोल देते हैं इसे, ठीक है। ये किस चीज से बनी होती है, तो सैलिसिलिक एसिड से बनी हुई होती है, सैलिसिलिक एसिड से ये बनी हुई होती है। और पेपर में ये भी काफ़ी बार पूछा गया है कि एस्पिरिन किस चीज़ से बना हुआ होता है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब अगर ये एंटी पेन है, ठीक है, ये एनाल्जेसिक है, आपको दर्द में राहत दे रही है, तो ऑब्वियस सी बात है ये एंटीबायोटिक तो हो नहीं सकती। तो अभी इन चारों में से हमें एंटीबायोटिक कौन मिला, सिर्फ क्लोरैम्फेनिकॉल जो है वही हम लोगों को क्या मिला है, एक एंटीबायोटिक मिला है, जो आपके डिफरेंट चीज़ों के साथ मिला के आपके अलग अलग बैक्टीरियाज को ट्रीट करने में इस्तेमाल होता है, ठीक है। जैसे सैल्मोनेला टाइफी को ट्रीट करने में, जो आपका टाइफॉइड का कारण बनता है, उसको ट्रीट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे chloramphenicol becomes the correct answer, option number C. ठीक जी, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, यहाँ पे आपके कुछ लिस्ट हैं जिनको आपको आपस में मिलाना है। जैसे एस्पार्टेम हो जाता है। अब ये जो एस्पार्टेम है ये क्या है, सिंथेटिक रबड़ है क्या, कृत्रिम रबड़ है? नहीं। एंटीहिस्टामिन है? नहीं जी। नेक्स्ट है आर्टिफिशियल स्वीटनर है ना, ये रेफ्रिजरेंट, सॉरी एस्पार्टेम आपका आर्टिफिशियल स्वीटनर है, हाँ। आर्टिफिशियल स्वीटनर या कृत्रिम शर्करा का मतलब क्या है कि आप इस एस्पार्टेम को अपने शरीर में ग्रहण करोगे, ठीक है, आपकी जीभ को मीठा स्वाद लगेगा, लेकिन ये आपके शरीर के मेटाबॉलिज्म में पार्टिसिपेट नहीं करता है एस्पार्टेम, ठीक है। तो ये आर्टिफिशियल स्वीटनर होता है, यस, ये ए का थ्री हो जाना चाहिए। अब देखो ए का थ्री कहाँ का आ रहा है, क्या ए में आ रहा है? नहीं। क्या बी में आ रहा है? नहीं। तो अब सी और डी में से कोई एक आंसर हो सकता है। नेक्स्ट आ <clears throat> नेक्स्ट आ जाता है आपका यहाँ पे फ्रीऑन, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे इस फ्रीऑन की बात करते हैं तो ये आपका एक क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, सी एफ सी है, और ये जो है ना ये रेफ्रिजरेशन के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है, रेफ्रिजरेंट है बेसिकली जो इस्तेमाल हुआ करता था, तो बी का फोर होना चाहिए, ठीक। अब बी का फोर देखो यहाँ पे दिख रहा है। नेक्स्ट है नियोप्रीन। नियोप्रीन जो है वो आपका सिंथेटिक रबड़ हो जाता है, ठीक है। Chloroprene natural rubber, neoprene synthetic rubber हो जाता है, तो सी का वन हो जाना चाहिए। और बेनेड्रिल क्या है, बेनेड्रिल आपका एंटीहिस्टामिन हो जाता है, ठीक है। बेनेड्रिल क्या हो जाता है, एंटीहिस्टामिन दवा हो जाती है, ठीक है। तो इस वजह से आपका आंसर क्या बन जाएगा यहाँ पे, आप <clears throat> इन्फेक्शन से बचाने वाली दवा होती है एंटीहिस्टामिन, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या बन जाएगा, option number C becomes the correct answer, ठीक है। तो ये आर्टिफिशियल स्वीटनर्स में आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा कि ये do not, do not participate in metabolism of the body. क्यों हम आर्टिफिशियल स्वीटनर्स को इस्तेमाल करते हैं? तो क्योंकि मेटाबॉलिज्म में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, आपका ग्लूकोज स्पाइक नहीं होगा, ब्लड के अंदर ग्लूकोज जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो do not participate in metabolism, ठीक है, या फिर do not spike blood sugar, ठीक है, ब्लड शुगर को स्पाइक ये नहीं करता है, ठीक जी। तो यहाँ पे option number C becomes the correct answer. Question number ten देखिए, इंसुलिन क्या है? इंसुलिन एक फैट है, विटामिन है, कार्बोहाइड्रेट है या फिर एक प्रोटीन हो जाता है। तो अगर आप ए, अपने इस इंसुलिन की बात करते हो तो आप लोग क्या देखोगे कि मैडम जो इंसुलिन है ना वो हमारे पास क्या है, वो हमारा एक एंजाइम रहता है। क्या रहता है हमारा इंसुलिन? एक एंजाइम। तो यस मैम, बेसिकली यहाँ पे देखो कि हमारे लीवर के अंदर बेसिकली कुछ एंजाइम्स बना, सॉरी कुछ हॉर्मोन्स बनाए जाते हैं, बार बार एंजाइम वर्ड आ रहा है मुंह पे। तो बेसिकली हमारा जो लीवर है, ठीक है, उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर हम लोगों को कुछ क्या बनाने हैं, मतलब अपना ग्लूकोज को स्टोर करना है। किसके रूप में? Glucose to be stored in the form of glycogen, ठीक है, जिसको आप एनिमल स्टार्च कहते हो। तो अब ये जो ग्लूकोज है इसको ग्लाइकोजन के रूप में स्टोर करना है, लेकिन इस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन बनाने के लिए हमको किसी चीज़ की आवश्यकता है और वो है आपका एक हार्मोन जिसका नाम है इंसुलिन, ठीक है। वो इंसुलिन कहाँ से निकल रहा है? वो आपका पैनक्रियाज से, ठीक है। किस चीज़ से निकलेगा? पैनक्रियाज से। अब देखो यहाँ पे हमारा स्टमक आ गया, ठीक है, स्टमक के यहीं पे क्या हो रहती है आपकी, ये पेनक्रियाज रहती है, यहाँ पे आपका लीवर है, ठीक है। तो यहाँ ये जो पेनक्रियाज है ना, पेनक्रियाज के अंदर अल्फा बीटा डेल्टा सेल्स होते हैं, जिसमें से जो बीटा सेल्स होते हैं, बीटा सेल्स ये क्या करते हैं, इनके अंदर से इंसुलिन निकलता है और यही इंसुलिन जो होगा ये आपका क्या करेगा, ये आपका ग्लूकोज को ग्लाइकोजन ग्लूकागन में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। और यहाँ पे ग्लाइकोजन लिख दिया है, ग्लूकागन आएगा, ग्लूकागन में कन्वर्ट कर देता है। देखो तो ग्लूकोज जो है उसको ग्लूकागन के फॉर्म में हमको स्टोर करना होता है, तो ग्लूकोज को ग्लूकागन में कन्वर्ट करने का काम इंसुलिन का होता है, ठीक है। ये इंसुलिन कहाँ से निकल रहा है? बीटा सेल्स से निकल रहा है। बीटा सेल्स कहाँ पाए जा रहे हैं? पैनक्रियाज में। और ये जो बीटा सेल से निकलने वाला इंसुलिन है ये क्या है? एक हार्मोन है। अब मैडम यहाँ पे आपने सारी चीज़ें बता दी, लेकिन हार्मोन तो कहीं वर्ड निकला ही लिखा ही नहीं है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जो हार्मोन्स होते हैं ना वो क्या होते हैं? These are proteins, ठीक है। हार्मोन्स जो होते हैं वो क्या होते हैं बेटा? प्रोटीन्स होते हैं। तो इस वजह से यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका? इंसुलिन एक आपका हार्मोनल प्रोटीन है, ठीक है, जो आपका पेनक्रियास से निकल, पेनक्रियास के बीटा सेल्स से निकलता है और ये हमारा ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। इसके अंदर कौन सी धातु पाई जाती है? जिंक मेटल इसके अंदर पाया जाता है, ठीक है। किस क्या कौन सा मेटल पाया जाता है? जिंक मेटल पाया जाता है। ओके, और नेक्स्ट चीज जो इसके बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है कि ये जो हमारा इंसुलिन है इससे रिलेटेड जो आपके साइंटिस्ट भैया जिनको बोला जाता है कि इस इंसुलिन की खोज किसने करी है, तो विलियम बेन बेंटिक हो जा नहीं है फ्रेडरिक बेंटिंग। देखो कई बार ऐसे भी कंफ्यूजन हो जाती है, वो दो दो नाम एक जैसे रहते हैं ना तो कंफ्यूजन रहता है, तो ध्यान रखिएगा फ्रेडरिक बेंटिंग, ठीक है, उनके द्वारा जो है इंसुलिन खोजा गया था, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। फ्रेडरिक बेंटिंग का नाम भी पूछा जाता है, ठीक है। विलियम बेंटिंक हिस्ट्री वाला भी आ जाता है कभी कभार बीच बीच में, ठीक। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, बस इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि पेपर में आपको सही ध्यान आना चाहिए। नेक्स्ट आ जाता है the gas used in manufacture of vanaspati ghee from vanaspati oil is. देखिए ये आपका जब भी हम हाइड्रोकार्बन्स की बात करते हैं तो हाइड्रोकार्बन्स में क्या होता है कि हमारा ये जो जो हमारे पास एक अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होता है, इसको हम हाइड्रोजन की प्रेजेंस में, ठीक है, हाइड्रोजन के साथ निकल या पैलेडियम नामक अपने जो मेटल्स होते हैं, कैटलिस्ट होते हैं, उनकी प्रेजेंस में 100 डिग्री सेल्सियस तक हीट करते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे क्या होगा, ये आर आर डैश कर लीजिए, ठीक है, तो जिसकी वजह से क्या होगा, इनके बीच का ये जो डबल बॉन्ड होता है ये टूट के सिंगल बॉन्ड बना लेता है और ये सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बन जाते हैं। और ये जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होगा यही आपका, ये देखो जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है this is vanaspati oil, और इससे क्या बनेगा, वनस्पति घी बन जाता है। तो यहाँ पे हाइड्रोजनेशन की प्रक्रिया होती है, ये जो प्रक्रिया है इसको कहा जाता है हाइड्रोजनेशन, ठीक है। तो हाइड्रोजनेशन की प्रक्रिया करी जाती है जिसके द्वारा वनस्पति तेल को वनस, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाया जाता है। अब हाइड्रोजनेशन है ये एक एडिशन रिएक्शन होती है जिसमें यहाँ पे ये जो आपने आर आर डैश के बीच में जो डबल बॉन्ड तोड़ा था ना, इसके बीच में क्या हो गया है, इसके बीच में यहाँ पे आपने हाइड्रोजन ऐड कर दिया है, जिसकी वजह से आपका एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बन जाता है। ओके, संतृप्त हाइड्रोकार्बन बनता है ये असंतृप्त की जगह। नेक्स्ट आ जाता है LPG used as domestic fuel chiefly contains, ठीक है, जो भी आपका एलपीजी यहाँ पे इस्तेमाल होता है उसके अंदर किसका uh, क्या चीज़ मेजरली पाई जाती है। तो देखिए एलपीजी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस हो जाती है और इसको आप कुकिंग गैस भी कहते हो, ठीक। इस कुकिंग गैस के अंदर आपको क्या क्या मिलेगा, प्रोपेन प्लस ब्यूटेन और साथ में इसमें एक देखो प्रोपेन और ब्यूटेन क्या होते हैं, ये ओडरलेस है। ओडरलेस का मतलब इनके अंदर कोई सुगंध नहीं पाई जा रही है, ठीक है, या दुर्गंध नहीं पाई जा रही है। तो इसके अंदर अब भाई गैस लीक होती रहेगी और ये हाईली फ्लेमेबल होती हैं, हाईली फ्लेमेबल है, ठीक है, जल्दी से इसमें आग पकड़ लेगी। तो अब यहाँ पे इसमें गंध चलती, मतलब अगर गंध नहीं आएगी तो ये तो कभी भी आग पकड़ लेगी, आपने कहीं पे भी वो करी पूरे में गैस फैली हुई है, आपको पता ही नहीं चलेगा। तो इसके अंदर हम इथाइल मरकेप्टेन नामक एक सल्फर कंपाउंड होता है, ये सल्फर कंपाउंड है जिसको हम ऐड कर देते हैं, जिसकी वजह से हमको बदबू आती है गैस से, ठीक है। तो प्रोपेन और ब्यूटेन क्या होते हैं, ये दोनों आपके एल्केन्स होते हैं, सी थ्री एच एट और सी फोर एच टेन, और इसके साथ साथ ethyl mercaptan C two H five S H ये आपका ऐड होता है, जो तीनों के तीनों मिलके आपका एलपीजी बनाते हैं। तो अब इसमें प्रोपेन भी है, ब्यूटेन भी है, तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, more than one of the above इसका आंसर हो जाता है, ऑप्शन नंबर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, सोप रिमूव्स ग्रीस बाय। अब ये जो सोप है ये ग्रीस को कैसे रिमूव कर रहा है, पहला आ जाता है यहाँ पे कोएगुलेशन के माध्यम से, दूसरा है एड्सॉर्प्शन के माध्यम से, तीसरा है आपका इमल्सिफिकेशन के माध्यम से, और चौथा हो जाता है आपका ओस्मोसिस के माध्यम से, और last it comes is none of the above. तो बेसिकली अगर हम देखेंगे इस सोप को, तो सोप जो होता है ना उसके अंदर इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स होता है। मतलब बेसिकली क्या होगा, देखो ये जो सोप है ना, इस सोप के अंदर एक हाइड्रोफोबिक और एक हाइड्रोफिलिक एंड होता है। हाइड्रोफोबिक का मतलब क्या है, जो पानी से डरता है, ठीक है, और एक है जो हाइड जो पानी से प्यार करता है। तो यहाँ पे देखो सोप जो है वो अपना सी एच थ्री और यहाँ पे C H two C H two C H two और लास्ट में सी ओ ओ एच मान लीजिए था। अब उसमें यहाँ पे एच की जगह आपने सोडियम या पोटेशियम लगा दिया, सी ओ एन ए या सी ओ ओ के लगा दिया। अब हमें ग्रीस हटानी है तो हम सोडियम सोप का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, <clears throat> क्योंकि ये कपड़े धुलने वाला सोप जो होता है उसमें सोडियम लगा होता है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये जो आपका C H three C O N A वाला जो पार्ट है, अब इसके अंदर अगर हम देखेंगे हाइड्रोफोबिक एंड कौन सा होगा और हाइड्रोफिलिक एंड कौन सा होता है, तो अगर आप यहाँ पे इस सोप को देखोगे, ठीक है, ये आपका यहाँ पे सोडियम वाला पार्ट है, यहाँ पे आपका ये हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है, ठीक है।
<clears throat> इसके अंदर ये वाला जो पार्ट रहेगा ना, इसको हम कहते हैं हाइड्रोफिलिक, पानी को प्यार करने वाला, जल अनुरागी, और ये वाला जो पार्ट रहेगा ये होगा हाइड्रोफोबिक। अब ये जो हाइड्रोफोबिक जो एंड है ना, ये क्या करेगा, ये ग्रीस से जाके चिपक जाता है, और जो हाइड्रोफिलिक है पानी की तरफ अट्रैक्ट होता है। और ये ना धीरे धीरे जैसे ग्रीस है कपड़े के ऊपर लगा हुआ, तो ये जितने सारे आपके हाइड्रोफोबिक एंड्स है ना, ये सब इससे जाके, बहुत सारे सोप के मॉलिक्यूल्स इससे जाके चिपक जाते हैं, ठीक है। और चिपकने के बाद क्या करेंगे, इसको बाहर निकालेंगे और एमल्सीफाई, मतलब सारा का सारा जितना भी आपका ये सारा ग्रीस होगा ना, इसको एमल्सीफाई करके और बाहर निकाल लेंगे। तो ये जो आपका इस तरीके से सारे ग्रीस को इकट्ठा करके और चारों तरफ इसके चिपक जाते हैं ना, इसको हम बोलते हैं मिसल्स, ठीक है। मिसल्स बना के और उस पूरे के पूरे सोप को रिमूव कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स के माध्यम से आप सोप में से ग्रीस का रिमूवल देखते हो, तो इसमें एमल्सिफिकेशन या पाइसीकरण इसका सही आंसर बन जाएगा, option number C. Question number 14 देखिए, which of the following hormones play a role in release of milk from mammary glands. अब मैमरी ग्लैंड से कौन सा जो आपका आ, वो है हार्मोन है वो मिल्क को रिलीज करवाता है। तो बेसिकली देखिएगा कि यहाँ पे आपको जो चारों ऑप्शन दे रखे हैं, एक एक करके इनको देख लेते हैं। फर्स्ट is adrenaline, ये आपका एड्रीनल ग्लैंड या अधिवृक्क ग्रंथि से निकल रहा है, ठीक है, अधिवृक्क ग्रंथि से जो आपकी किडनी के ऊपर पाई जाती है, ठीक है। तो ये आपका क्या मिल्क को रिलीज करने के लिए इसका कोई रोल होगा? नहीं जी, एड्रेनालिन ग्लैंड का कोई रोल इसमें नहीं होता। थायरॉक्सिन, थायरॉक्सिन्स की अगर आप बात करोगे तो ये आपका थायराइड ग्लैंड से निकलने वाले आपके हार्मोन्स हैं, ठीक है। तो अगेन क्या इसका मिल्क से कोई रिलेशन है? नहीं जी, इसका भी कोई रिलेशन हमें देखने को नहीं मिलता है। अब नेक्स्ट आता है प्रोजेस्टेरॉन। प्रोजेस्टेरॉन और एस्ट्रोजन, ये दोनों के दोनों आपके फीमेल हार्मोन्स हैं जो आपके फीमेल के सेक्सुअल ग्लैंड्स को डेवलप करने में मदद कर रहे हैं। तो क्या इसका रिलीज ऑफ मिल्क से कोई रिलेशन है? नहीं जी। लास्ट आ जाता है आपका ऑक्सीटोसिन। क्या ऑक्सीटोसिन जो है वो मैमरी ग्लैंड से रिलीज ऑफ मिल्क में मदद करते हैं? तो yes definitely, oxytocin is known as love hormone. और ये जब भी कोई भाई एक माँ जो होगी जो अपने बच्चे को जो है प्रेम देती है, तो उससे क्या होगा, उससे वहाँ पे उसके अंदर जो है ये हार्मोन सिक्रीट होता है ऑक्सीटोसिन, जिसकी वजह से क्या होगा, उसके जो मैमरी ग्लैंड्स है वहाँ से ये मिल्क रिलीज होना स्टार्ट हो जाता है। तो option number D becomes the correct answer. यहाँ पे more than one of one of the above answer नहीं हो सकता है। नेक्स्ट आ जाता है कि ये जो दो लिस्ट दे रखे हैं इनको आपस में जोड़िए। तो पहला आ जाता है स्किन कैंसर। स्किन कैंसर या त्वचा कैंसर इनमें से किसके कारण हो सकता है? क्या क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण हो सकता है? तो नहीं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण जो है वो आपका ओजोन लेयर का डिप्लीशन हो सकता है, ठीक है, लेकिन आ, क्या बोलते हैं, स्किन कैंसर हम नहीं रिलेट कर पाएंगे। दूसरा आ जाता है तो मैम फिर अल्ट्रावायलेट रेज रेज से हो सकता है, तो यस डेफिनेटली ये जो अल्ट्रावायलेट रेज हैं उसकी वजह से स्किन कैंसर डेफिनेटली हो सकता है। नॉइज़ पोल्यूशन, नॉइज़ पोल्यूशन को मापने के लिए हमारे पास जो इकाई है that is decibel, small D capital B, ठीक है। बेल एक बड़ी इकाई है और उसका एक छोटी इकाई है, एक दसवां हिस्सा हो जाता है डेसिबल। तो डेसिबल के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, नॉइज़ पोल्यूशन को मापते हैं। नेक्स्ट आ जाता है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग किसके कारण है? अभी मैंने बताया था कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स या सीएफसी, जैसे अभी हमने फ्रियॉन की बात करी थी, तो फ्रियॉन जो है वो ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। क्या ऐसा हो सकता है? कहोगे नहीं मैम, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। फ्रियॉन को हमने किस चीज़ से रिलेट किया था? फ्रियॉन को हमने रिसीव रिलेट किया था ओजोन के छिद्र से। अच्छा, हिंदी और इंग्लिश में ऊपर नीचे हो गए, रुकिए। अच्छा देखो ए टू, हाँ ठीक है, इनमें से कोई भी कर सकते हैं। तो इसको करिए वैश्विक तापन, ये हो गया ओजोन छिद्र। अब इसको मैच कीजिए। तो क्या हम ग्लोबल वार्मिंग से क्लोरोफ्लोरोकार्बन को रिलेट करेंगे? देखो कहीं ना कहीं रिलेशन बन सकता है, बट डायरेक्ट रिलेशन अगर हम देखेंगे तो ग्लोबल वार्मिंग से कार्बन डाइऑक्साइड रिलेटेड है, ठीक है। क्यों? क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हीट को ट्रैप करके रखने वाली आपकी गैस हो जाती है, ओके। और ओजोन जो है वो आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की वजह से डिप्लीट हो रही है। ओजोन को मापने के लिए आपकी जो एक इकाई होती है that is Dobson, ये भी ध्यान रखिएगा, डॉब्सन यूनिट से हम इसको मेजर करते हैं। ओजोन आपके स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है, समताप मंडल में पाई जाएगी, समताप मंडल में, ठीक। तो अब यहाँ पे ए का टू, बी का three, A two B three, ठीक है। तो ए सी बी और सी में से कोई होगा। फिर सी का हमने लिया है फोर और डी का लिया है वन, तो option number B becomes the correct answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, ह्यूमन बॉडी के अंदर विटामिन ए कहाँ स्टोर होता है? तो अब ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आ जाता है कि ह्यूमन बॉडी के अंदर विटामिन ए कहाँ स्टोर हो रहा है, लीवर में, स्किन में, लंग में या किडनी में? <coughs> देखो विटामिन ए, देखो अगर आप यहाँ देखो आज ये सिर्फ हम सिक्सटी सेकेंड BPSC के ही क्वेश्चंस को कर रहे हैं, तो आप देख रहे हो मल्टीपल टाइम्स आप लोगों को सेम ही टॉपिक से क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पे क्या है कि ये जो आपका विटामिन ए है ये आपका एक फैट सोल्यूबल विटामिन है।
फैट में घुलता है ये, तो फैट सोल्यूबल विटामिन आपके हमेशा लीवर के अंदर स्टोर होते हैं, ठीक है। आपके कौन कौन से फैट सोल्यूबल विटामिन हैं, तो ध्यान रखना है आपको फैटी कीड़ा, फैटी कीड़ा। तो फैटी कीड़ा में आप देखोगे विटामिन ई, के, डी और ए, ठीक है। तो कीड़ा हो जाता है यहाँ पे लीवर, ये सारे लीवर में स्टोर होंगे। और विटामिन बी बारह भी सेमी सोल्यूबल होता है फैट के अंदर, तो इस वजह से वो भी लीवर में स्टोर होगा। ओके, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, यकृत इसका सही आंसर हो जाता है। विटामिन ए आपका यकृत में स्टोर होता है। विटामिन ए का साइंटिफिक नेम आपका रेटिनॉल हो जाता है, ठीक है। क्या है, रेटिनॉल हो जाता है इसका आ, क्या बोलते हैं, साइंटिफिक नेम। ओके, और दूसरी चीज़ यहाँ पे जो आप लोगों को ध्यान रखनी है अपने इस विटामिन के बारे में, विटामिन ए के बारे में, कि इसके इससे कौन-कौन से रोग होते हैं। तो पहली चीज़ तो ये ध्यान रखिएगा कि विटामिन ए जो होता है ना, ये एंटीऑक्सीडेंट है, ठीक है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि ये विटामिन ए की कमी जो होगी, इसकी वजह से आपको सबसे ज़्यादा आँखों से रिलेटेड रोग होने वाले हैं, ठीक है। जैसे आपका नाइट ब्लाइंडनेस नामक रोग हो जाता है, ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी जिसको कहते हैं, या निक्टो निक्लोपिया कहते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है, रतौंधी। दूसरा आ जाता है आपका आ, इसके अलावा ज़ेरोफ्थैल्मिया, आंखों का शुष्क रोग जो होता है, मतलब आंखें जो हैं वो कैसी होने का, आई आई में ड्राइनेस आने लगती है। इसके अलावा तीसरा होता है यहाँ पे आपका केराटोमैलेशिया। केराटोमैलेशिया, केराटोमैलेशिया में क्या होगा, आपकी आंखों का कॉर्निया थिकन होने लगेगा, कॉर्निया थिकनिंग होने लगती है, ठीक है। ये सारे के सारे क्या हैं, ये सारे के सारे आपके विटामिन ए की वजह से, कमी की वजह से होने वाले रोग हो जाते हैं। विटामिन ए को आप एंटी इन्फेक्शियस विटामिन भी कहते हो, एंटी इन्फेक्शियस, ठीक है। कौन सा विटामिन हो जाएगा ये, एंटी इन्फेक्शियस विटामिन हो जाता है, ठीक है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है विटामिन ए के बारे में। आंखों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका ये विटामिन, तो भाई पेपर से रिलेटेड भी है बहुत ज़्यादा, ठीक। <clears throat> और एक और चीज़ जो आप लोगों को ध्यान रखनी है इसके अंदर कि ये जो आपके विटामिन्स जितने भी हैं सबका ध्यान रखिएगा कि फैट सोल्यूबल कौन से और वाटर सोल्यूबल कौन से। वाटर सोल्यूबल में डब्ल्यू बी सी करके ध्यान रखिएगा, सिर्फ वाटर सोल्यूबल में बी और सी आ जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, इनमें से कौन सा विटामिन जो है वो एक एंटी कोएगुलेंट पॉइजन का आ, क्या बोलते हैं, एंटीडोट हो जाता है। अच्छा देखो यहाँ पे एंटीकोएगुलेंट जो जहर है, मतलब एक ऐसा जहर है जो क्या कर रहा है, जो आपके रक्त के थक्के जमने नहीं दे रहा। कोएगुलेशन का मतलब रक्त के, मतलब थक्के जमना, थक्के जमना। अब थक्के को जमने का एंटी है, रोकता है, ठीक है। तो थक्के जमने से रोकने वाला जो आपका पॉइजन है उसका एंटीडोट के रूप में आप किसका उपयोग कर सकते हो? तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे हमारे पास विटामिन ए, जिसकी हमने अभी थोड़ी देर पहले बात करी थी कि भैया ये क्या है, ये आपका रक्त के थक्के बनाने में मदद करता है, ठीक है। मतलब ये आपका ब्लीडिंग को रोकेगा, तो ये एंटी हैमरेज विटामिन हो जाता है, एंटी हैमरेज विटामिन हो जाता है, ठीक है। तो ये जो एंटी हैमरेज विटामिन होगा फाइलोक्विनोन, इसी की मदद से क्या होगा, इसी की मदद से आपका एंटीकोएगुलेंट पॉइजन का हम विरोध कर सकते हैं, ठीक है। अल्फा अल्फा बहुत अच्छा सोर्स हो जाता है विटामिन के का। नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन नंबर 18। देखिए आयोडाइज सॉल्ट जो होता है, कहते हैं ना कि आयोडीन नमक, आयोडीन युक्त नमक खाना चाहिए, क्यों? क्योंकि थायराइड ग्रंथि अच्छे से काम करती है, ओके। तो बेसिकली इसके अंदर आयोडाइज नमक क्या है, नमक होता है NaCl, NaCl में आप क्या मिलाओगे, पोटेशियम आयोडाइड जब मिला देते हो तो उसको हम आयोडीन युक्त नमक कहते हैं, ठीक है। तो Ki इसके अंदर मिला होता है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक जी। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, which of the following is present maximum in acid rain. Acid rain के अंदर मैक्सिमम तौर पे क्या चीज़ पाई जाती है भाई? HCl है, H2SO4 है, HNO3 है, या क्या चीज़ इसके अंदर पाई जा रही है? आपको वही चीज़ बतानी है कि इनमें से क्या चीज़ मैक्सिमम मिल रही है। देखो सिंपल सी चीज़ है, जब हम एसिड रेन की बात करते हैं तो एसिड रेन जो है वो जिस भी रेन का पीएच लेवल 5.5 से कम होता है, <clears throat> ठीक है, उसको हम क्या कह देंगे, उसको हम लोग कह देते हैं कि भाई जो आपका पीएच लेवल है अगर वो उससे 5.5 से कम हो जाता है तो वो आपका एसिड रेन हो जाता है। एसिड रेन की वजह से क्या होगा, आपका क्रॉप खराब होने लगती है, इंसान को स्किन इन्फेक्शंस होने की संभावना रहती है। ताजमहल का आपको पता ही है कि सल्फर डाइऑक्साइड वो मथुरा ऑयल रिफाइनरी से निकलता था, जिसमें पानी के साथ SO2 ने रिएक्ट किया, SO2 और पानी जब आपस में मिले तो उससे बना H2SO4 और उससे आपका जो ताजमहल का जो मार्बल है वो पीला पड़ना शुरू हो गया। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे H2SO4 आपका लगभग 60% आपका एसिड रेन के अंदर ये पाया जाता है। और सेकंड नंबर पे जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा वो क्या मिलता है, वो आपको मिलता है HNO3, ठीक है। तो मैक्सिमम आपको क्या मिलेगा, 60% आपको मिल रहा है H2SO4 और बाकी है आपका HNO3। तो अब 60% तो खुद ही अपने आप में मेजोरिटी हो जाती है, तो हम यहाँ क्या करेंगे, इसको आंसर करेंगे H2SO4, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट आ जाता है कि गॉड्स पार्टिकल जो आपका है ये है, ये क्या है, न्यूट्रिनो है, हिग्स बोसोन है, मीजोन है या पॉजिट्रॉन है। तो देखिए हिग्स बोसोन जो हो जाता है यही आपका एलिमेंट्री पार्टिकल है, वेरी uh, सबसे छोटा जो पार्टिकल है उसको हिग्स बोसोन, हिग्स बोसोन ही माना गया है और इसी को हम गॉड्स पार्टिकल भी कहते हैं। नाम किसके नाम के पीछे हिग्स बोसोन नाम दिया गया है, तो अपने एक फिजिसिस्ट थे बेसिकली, ठीक है, जिनका नाम था पीटर हिग्स। पीटर हिग्स के नाम पे ये हिग्स बोसोन नाम दिया गया है, ठीक है। तो ये जो हिग्स बोसोन है ये आपका सबसे छोटा पार्टिकल माना जाता है, ओके। और इसका जो है, इसकी ज़ीरो स्पिन रहती है, इसमें कोई कलर नहीं होता, इसमें कोई चार्ज इलेक्ट्रिक नहीं, इलेक्ट्रिक चार्ज नहीं होता है, मतलब किसी भी तरीके की स्पिन इसके अंदर नहीं होगी और ना ही इसके अंदर कोई चार्जेस होते हैं, ओके। तो इस वजह से ये जो आपका हिग्स बोसोन है, ये हमारे फिजिक्स में जो फर्दर हमको इन्वेस्टिगेशंस करनी होती है क्वांटम थ्योरीज में, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ओके। दूसरी चीज़ यहाँ पे भैया लिखा है न्यूट्रिनो। अब अगर आप इस न्यूट्रिनो की बात करते हो तो ये जो न्यूट्रिनो है ये क्या है, ये सब एटॉमिक पार्टिकल है जिसके अंदर अगेन कोई चार्ज नहीं होता है, लेकिन इसका स्पिन होता है, मतलब इसके अंदर क्या होगा, ये भाई हाफ यूनिट स्पिन इसके अंदर देखने को मिलता है और इसके अंदर मास भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है ये आपका मीजोन। अगर हम इस मीजोन की बात करते हैं तो मीजोन भी आपका एक क्वार्क और एंटी क्वार्क से मिलके बना होता है, ठीक है। अब ये क्वार्क एंटी क्वार्क क्या है ये सब आपको जहाँ तक है देखिए अभी आजकल न्यूज़ में भी नहीं है ये चीज़ें, तो आपके पेपर में भी आने की संभावना इनकी नहीं है, ठीक है। तो ये मीजोन्स जो होते हैं ये आपका एक क्वार्क और एक एंटी क्वार्क से मिलके बना हुआ होता है और अगेन ये भी एक सब एटॉमिक पार्टिकल ही होता है, ठीक है। और नेक्स्ट आ जाता है आपका पॉजिट्रॉन। तो इसको हम पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन के नाम से जानते हैं, पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन के नाम से हम पॉजिट्रॉन को जानते हैं, ठीक है, जिसके अंदर अगेन क्या होगा, कुछ मास होगा और थोड़ा पॉजिटिव चार्ज हमें इसके अंदर देखने को मिलता है इलेक्ट्रॉन के जस्ट ऑपोजिट, ठीक है। अगला आ जाता है आपका क्वेश्चन, तो इसका क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, option number B, Higgs boson becomes the correct answer. Question आ जाता है लास्ट आपका सिक्सटी सेकेंड BPSC का कि इनमें से कौन से रेडियो आइसोटोप का इस्तेमाल हम ब्लड कैंसर को ट्रीट करने के लिए करते हैं। अब देखिए ब्लड कैंसर वाला जो क्वेश्चन है ये आपका काफ़ी ज़्यादा पेपर में आता रहता है। दूसरी चीज़ क्या है कि ये जो ब्लड कैंसर है जब भी, भी रिलेटेड होगा ये हमेशा ऑन्कोलॉजी से रिलेटेड होगा, ठीक है। किससे रिलेटेड होगा, ऑन्कोलॉजी से रिलेटेड होगा। जब भी जो ऑन्को वर्ड है that relates to cancer. Cancer क्या होता है कि आपका एक छोटी सी जगह है जहाँ पे सिर्फ दस लोग रह सकते हैं, उसमें आप अचानक से सौ लोगों को डाल दो तो क्या वहाँ पे वो जो सौ लोग हैं उनका पोषण प्रॉपर हो पाएगा? क्या उनको अब रहने की जगह, सोने की, खाने की जगह अच्छे से मिल पाएगी? नहीं मिल पाएगी। तो वो क्या है, वो एक तरीके का कैंसर भी ऐसा ही होता है कि आपका एक छोटा सा एरिया था, एक पर्टिकुलर शरीर के अंदर जगह थी जहाँ पे सिर्फ दस सेल्स के रहने की जगह थी, अब वहाँ हज़ार सेल्स डेवलप हो चुके हैं। तो इसमें से किसी को भी ग्रोथ प्रॉपर नहीं होती है और यही जो अनकंट्रोल्ड डिवीजन ऑफ सेल्स होता है उसी से हम लोगों को क्या मिलता है, कैंसर मिलता है। ओके, और ये आपका जो कैंसर होगा ये इसको ट्रीट करने वाले डॉक्टर ऑन्कोलॉजिस्ट कहलाते हैं। और अगर हम ब्लड कैंसर की बात करेंगे इसको ल्यूकेमिया कहा जाता है, जिसके अंदर आपके डब्ल्यूबीसी जो है एब्रप्टली इंक्रीज हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है डब्ल्यूबीसी के अंदर। जो आपका आयोडीन 131 है इसका इस्तेमाल आप किस चीज़ के लिए करते हो? आयोडीन 131 का इस्तेमाल हमेशा किया जाएगा किस चीज़ के लिए? हमेशा आ, क्या बोलते हैं, जो भी हमारा थायराइड ग्लैंड है उसके ट्रीटमेंट के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका आयोडीन 131 का इस्तेमाल करेंगे। ओके, और दूसरी तरफ अगर हम लोगों को अपना आ, क्या करना है, ये सोडियम 24 का इस्तेमाल करना है, ठीक है, तो इसका इस्तेमाल भी हम लोग किस चीज़ के लिए करेंगे, ग्रेव्स डिजीज़ या फिर थायराइड के ही ट्रीटमेंट के लिए करते हैं। नेक्स्ट है आपका ये आ, कोबाल्ट 60, तो यस कोबाल्ट 60 का ही इस्तेमाल हम ब्लड कैंसर के लिए करते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन को हम लोग यहीं पे विराम देते हैं। अगला जो अभी अगर आपने इसमें देखा हो कि ये जो शुरुआत का जो हमने ये पेपर किया है इसके अंदर जो मेजर हमारा फोकस रहा वो किस चीज़ के ऊपर रहा, डिजीज़ के ऊपर रहा और न्यूट्रिशन के ऊपर रहा। न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन में भी न्यूट्रिएंट्स में विटामिन्स के ऊपर इनका ज़्यादा फोकस रहा है और थोड़ा बहुत जो इनका फोकस रहा केमिस्ट्री के अंदर वो पॉलीमर के ऊपर रहा, ठीक है। तो ये चीज़ देखो, ये रिपीटेडली वही आपके टॉपिक्स आ जाते हैं जो आपको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करने होते हैं, है ना। तो डेफिनेटली ध्यान रखिएगा कि पेपर में कुछ भी पढ़ के जाओ ना जाओ, ये तीन टॉपिक्स तो पढ़ के ही जाने हैं आप लोगों को। ओके, चलिए अभी जो कल का सेशन रहेगा उसके अंदर हम अगला पेपर और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करने वाले हैं। और हाँ, एक और चीज़, अगला जो पेपर होगा, आज मैंने सिर्फ थर्टी ट्वेंटी क्वेश्चंस लिए हैं, लेकिन अगला जो पेपर होगा उसके अंदर हम फोर्टी क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। दो पेपर इकट्ठे करेंगे ताकि आप लोगों का जल्दी जल्दी वहाँ पे चीज़ें कवर हो जाएंगी, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ओके, तो चलिए फिर आज के सेशन को यहीं पे विराम देते हैं। मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट सेशन में। So take care and thank you for joining SLV classes.